नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं द khabardar news. तो चलिए शुरुआत करते हैं मध्य प्रदेश की कुछ खास खबरों से। मध्य प्रदेश के रीवा में बहुजन समाजवादी पार्टी के नेता पर जानलेवा हमला कर वाहन लूटने वाले बदमाशों को पुलिस ने 24 घंटे के भीतर गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए बदमाश शातिर हैं, जिनके खिलाफ पहले से कई मामले दर्ज हैं। घटना बुधवार को सिटी कोतवाली थाना क्षेत्र के निपनिया लखौरीबाग मोड़ पर हुई थी। बदमाशों के कब्जे से लूटा गया वाहन जब्त कर लिया गया है। रीवा जिले की सोहागी पुलिस ने 5.25 लाख रुपए का बावन किलो 500 ग्राम गांजा जब्त किया है। पुलिस का कहना है कि गुरुवार की सुबह मुखबिर से नशे की तस्करी के संबंध में सूचना आई। उसने कहा कि लग्जरी कार में गांजे की खेप उड़ीसा से लोड हुई है। ऐसे में टीम बनाकर सोहागी के नजदीक अड़गड़नाथ मंदिर के पास दबिश दी। रीवा जिले की मनगवा पुलिस ने पचास हजार रुपए का पांच किलोग्राम गांजा जब्त किया है। बताया गया कि दूसरे क्षेत्र के दो तस्कर नशीले पदार्थ की डिलीवरी देने आए थे। इसी बीच मनगवा पुलिस को मुखबिर ने सूचना दी थी। थाना प्रभारी ने तुरंत वरिष्ठ अधिकारियों को अवगत कराया। इसके बाद घेराबंदी कर दो तस्करों को पकड़ा है। सिटी कोतवाली थाना अंतर्गत निपानिया में बीते कल शाम करीब पांच बजे दवा लेने जा रहे टाटा सुमो सवार राजगोपाल साकेत को आरोपी संतोष बंसल और मनोज बंसल ने चाकू मार दिया था और उनके पास रखे चार हजार नकदी और वाहन लेकर फरार हो गए थे। पीड़ित की शिकायत के बाद पुलिस तत्काल आरोपियों की तलाश में जुट गई। घटनास्थल पर पूछताछ में आरोपियों की पहचान हुई, जिन्हें देर रात पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। वहीं वाहन भी घटनास्थल से कुछ दूर बरामद कर लिया गया। धार्मिक स्थलों पर अच्छी सुविधा जुटाने के लिए महाकालेश्वर मंदिर प्रबंध समिति और तिरुपति बालाजी मंदिर समिति के बीच एक एमओयू यानी मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग हुआ है। इसके बाद तिरुपति बालाजी में शिव भक्तों के लिए ठहरने की सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। इसी प्रकार भगवान महाकाल की नगरी उज्जैन में तिरुपति बालाजी के शिव भक्तों के लिए धर्मशाला का निर्माण होगा। मध्य प्रदेश अब 55 जिलों का हो गया है। कैबिनेट से अनुमोदन के बाद राजस्व विभाग ने गुरुवार सुबह पांढुर्णा को चौवनवा और मैहर को पचपनवा जिले बनाने का आदेश जारी कर दिया। छिंदवाड़ा से टूटकर बने पांढुर्णा जिले में दो तहसील और सतना से अलग होकर बने मैहर में तीन तहसील होंगी। रानी बाटड़ को मैहर और अजय देव शर्मा को पांढुर्णा का पहला कलेक्टर बनाया। सीधी पेशाब कांड में आरोपी प्रवेश शुक्ला केंद्रीय जेल रीवा से जमानत मिलने के बाद रिहा। सीधी के पेशाब कांड मामले में एनएसए के तहत की गई थी कार्रवाई। उच्च न्यायालय जबलपुर में आरोपी के परिजनों ने लगाई थी याचिका।
लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी एवं जनसंपर्क मंत्री राजेंद्र शुक्ल ने कहा है कि बसामन मामा गौवंश वन विहार देश व प्रदेश में अपनी पहचान स्थापित करेगा तथा आदर्श वन विहार के तौर पर स्थापित होगा। वैदिक मंत्रोच्चारण के बीच स्वस्ति वाचक के उद्घोष के साथ चित्रकूट नयागांव आश्रम के महंत युवराज बद्री प्रपन्नाचार्य एवं मध्य प्रदेश गौवंश वर्धन बोर्ड के अध्यक्ष स्वामी अखिलेश्वरानंद सहित अन्य संतों की उपस्थिति में श्री शुक्ल ने बसामन मामा गौवंश वन्य विहार में 10 करोड़ अड़तीस लाख छियासी हजार रुपए की लागत से नवनिर्मित नवीन संरचनाओं का लोकार्पण किया। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर 6 अक्टूबर को एक दिवसीय दौरे पर रीवा में रहे हैं। वे मध्य प्रदेश कल, आज और कल विषय पर प्रबुद्ध जन सम्मेलन में शुक्रवार की दोपहर झिरिया स्थित वृंदावन गार्डन में शामिल होंगे। मध्य प्रदेश गौरव प्रतिष्ठान के संयोजक वीरेंद्र गुप्ता ने बताया कि प्रदेश की भूत, वर्तमान और भविष्य की आकांक्षाओं एवं अपेक्षाओं को परिभाषित एवं समाज के मध्य परिलक्षित करने के लिए आयोजन किया जा रहा है। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव 2023 के लिए मतदाता सूची का अंतिम रूप से प्रकाशन कर दिया गया है। 4 अक्टूबर को प्रदेश के सभी मतदान केंद्रों में बीएलओ के माध्यम से सूचना का प्रकाशन हो गया है। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं कुछ ऐसी ही बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए the Khabardar news. The Khabardar news के संवाददाता ब्रह्मानंद त्रिपाठी ने आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार विक्रम सिंह से खास बातचीत की, जिसमें त्योंथर के कई मुद्दों पर बात की है, जिसे आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं।